Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे के हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट टू है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यू हुई से बात कर रही थी। यू बोलती है, चैन ने मुझे झूठ बोला, वो बिजनेस ट्रिप पर नहीं बल्कि अपनी एक्स गर्लफ्रेंड से मिलने गया है। हुई बोलता, मुझे पता ही था, इसीलिए चैन मुझे पसंद ही नहीं था। यू रोने लगती है। हुई उसे संभाल रहा था। असिस्टेंट इन दोनों पर नजर रखे हुए था, इवन फोटो भी ले लेता है। चैन बिजनेस ट्रिप से घर आता है। यू बोलती है, इतनी जल्दी क्यों आ गए? चैन बोलता है, मुझे तुम्हारी फिक्र थी इसलिए जल्दी आ गया, पर तुम अपसेट क्यों हो? यू बोलती है, कुछ नहीं हुआ। चैन को उसकी एक्स गर्लफ्रेंड टैंग का कॉल आता है। चैन बोलता है, मैं अभी आया। यू को तो और भी ज्यादा बुरा लगता है। चैन टैंग को ऑफिस में ले आता है और यू को बोलता है, ये नहीं है इसलिए इसका ख्याल रखना। लंच ब्रेक में टैंग यू को कॉफी देती है। यू बोलती है, मैं प्रेग्नेंट हूँ इसीलिए पानी से ही काम चलाना पड़ता है। टैंग बोलती है, तुम्हें क्या लगता है मैं यहाँ चाइना चैन के ऑफिस में काम करने आई हूँ? मुझे इससे भी ज्यादा चाहिए। चैन मुझसे प्यार करता है, बस इंतजार कर रहा है तुम्हारा बेबी जल्दी से इस दुनिया में आ जाए, तब तक तुम्हें जो करना है वो कर लो। यू को हुई का मैसेज आता है। यू घर लेट आती है। चैन बोलता है, कहाँ गई थी? यू बोलती है, तुम्हें क्या? चैन के पास फोटोज थी यू और हुई की। यू बोलती है, क्या तुम मेरी जासूसी कर रहे हो? चैन बोलता है, हाँ, क्योंकि तुम मुझे धोखा दे रही हो। यू बोलती है, हुई मेरा फ्रेंड है पर वो तुमसे कहीं ज्यादा अच्छा है, मैं तो जाऊंगी मिलने। वैसे तुम अपना बताओ, टैंग के पास नहीं जाना? चैन बोलता है, क्या बोल रही हो, अब से तुम घर से बाहर नहीं निकलोगी। यू की जो केयर करती थी वो आंटी बोलती है, आपको इतना चिल्लाना नहीं चाहिए। यू चैन को बोलती है, तुम मेरी आजादी नहीं ले सकते। चैन बोलता है, मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। यू को हुई का कॉल आता है, तुम्हारी मोम हॉस्पिटल में है, जल्दी से आ जाओ। यू जा रही थी, आंटी उसे रोकती है, तुम घर से बाहर नहीं निकल सकती। यू बोलती है, मेरी मोम हॉस्पिटल में है। वो जा रही थी पर बाहर चैन था। चैन बोलता है, तुम्हें मना किया था ना? यू बोलती है, तुम होते कौन हो? चैन बोलता है, कितनी बार बताना पड़ेगा, तुम्हारा हस्बैंड हूँ, अब से तुम किसी भी आदमी से नहीं मिलोगी। यू बोलती है, तुम तो टैंग से प्यार करते हो ना, तो मुझे डिवोर्स क्यों नहीं दे देते ताकि तुम जो करना चाहो वो कर सको। चैन बोलता है, ऐसा नहीं है। तभी एक लड़की आती है यू का आई कार्ड देने। वो बोलती है, आप ये होटल में भूल गई थी। चैन को तो और भी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, तुम हुई के साथ होटल में गई थी, क्या तुम भूल गई हो तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो? यू बोलती है, तुम ऐसा कैसे सोच सकते हो, वो बस मेरा दोस्त है ना। पर चैन के भेजे में ये बात नहीं घुसती। इवन वो यू का फोन भी ले लेता है। मैं जानता हूँ हुई तुम्हें लाइक करता है, इसीलिए बोल रहा हूँ दूर रहो। यू चैन को मार रही थी।
चैन उसे उठा के रूम में लाता है, अब से तुम यहीं पर रहोगी। यू बोलती है ऐसा मत करो, मुझे बाहर निकालो, पर कोई नहीं सुनता। आंटी यू के लिए लंच लेके आती है, तुम्हारे बेबी को भूख लगी होगी ना। यू बोलती है मुझे नहीं खाना। चैन को भी पता चल गया था यू कुछ खा नहीं रही है। वो बोलता है अगर मेरे बेबी को कुछ हुआ ना तो मैं तुम्हारी फैमिली को बर्बाद कर दूंगा। यू बोलती है मेरी मोम हॉस्पिटल में है, मुझे उनसे मिलना है। चैन बोलता है मैं उनकी केयर कर रहा हूँ, तुम टेंशन ना लो, तुम अपनी केयर करो और बेबी की, मेरे लिए बेबी बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है। यू बोलती है पर मुझे बात करनी है। चैन बोलता है वो तो नहीं करने दूंगा, पर आज के बाद खाना खाना मत भूलना। यू चैन की बात मान जाती है और लंच कर लेती है। यू का चेकअप होता है, डॉक्टर बताती है बेबी ठीक है। चैन यू को टच करने वाला था, यू बोलती है मुझसे दूर रहो। चैन बोलता है पर मैं अपने बेबी को टच कर रहा हूँ। यू बोलती है तुम मुझे डिवोर्स क्यों नहीं दे देते ताकि तुम टैंग को घर ला सको और खुश रहो। चैन बोलते है क्या तुम्हें भी हुई के पास जाना है? यू बोलती है उससे तुम्हें क्या। चैन बोलता है मैं तुम्हें इतनी आसानी से नहीं जाने दूंगा। चैन को टैंग का कॉल आता है, आज रात मुझसे मिलने आ जाओ ना। चैन बोलता है मैं बिजी हूँ कोई काम में। चैन बोलता है मैं बिजी हूँ, कोई काम हो तो असिस्टेंट को बता देना। टैंग चैन की मोम से मिलने आती है। मोम बोलती है तुम वापस क्यों आई हो और कंपनी में काम क्यों कर रही हो? टैंग बोलती है मुझे तो आना ही था। मोम बोलती है अब कोई फायदा नहीं है क्योंकि चैन ने शादी कर ली है, इवन वो डैड भी बनने वाला है। टैंग बोलती है तो क्या हुआ। वो मोम को फोटो दिखाती है जिसमें मोम अपने बॉयफ्रेंड के साथ थी। टैंग बोलती है मैं चैन को लाइक करती हूँ तो वो मुझे वापस चाहिए, आपको मेरी हेल्प करनी होगी। मोम आंटी को कॉल करती है जो यू की देख रेख करती है। मोम बोलती है जैसे मैं बोल रही हूँ वैसे करो। आंटी बोलती है पर यू बुरी लड़की नहीं है। मोम बोलती है पर तुम्हारा बेटा तो है ना, वो जेल में है, क्या उसे छुड़वाना नहीं चाहती? रात में चैन यू को देख रहा था और आंटी से बोलता है यू को मत बोलना, मैं यहाँ आया था, पर यू ने भी बात सुन ली थी। मॉर्निंग में टैंग यू से मिलने आती है। यू बोलती है यहाँ क्या कर रही हो? टैंग बोलती है तुम्हें नहीं पता, चैन तुमसे डिवोर्स लेके मुझसे शादी करने वाला है, इवन तुम्हारे बेबी की नई मोम मैं बनने वाली हूँ, इसीलिए मिलने आ गई। यू बोलती है तुम्हें क्या लगता है चैन तुमसे प्यार करता है? वैसे भी जब तक मैं चैन को डिवोर्स नहीं दूंगी तब तक वो तुम्हारा नहीं होगा, अब जाओ यहाँ से। तभी उसे पेन होने लग जाता है। मोम आंटी को कॉल करती है, मैंने जैसा कहा है वैसा ही करना। आंटी जानकर हुई को कॉल करती है। हुई हॉस्पिटल में आके बोलता है चैन कहाँ है, ऐसे टाइम पर उसे यू के साथ रहना चाहिए। तभी नर्स बोलती है फैमिली मेंबर को साइन करना होगा तभी ऑपरेशन स्टार्ट होगा। हुई साइन कर देता है। तभी चैन आता है, यू और बेबी कैसे हैं? आंटी बोलती है डॉक्टर ने बोला है बेबी को बचाना मुश्किल है। चैन हुई को देखता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? हुई चैन को पंच मारता है, तुम्हारी वाइफ की तुम केयर नहीं कर सकते हो तो मुझे दे दो।
ज्यादा प्रोटेक्टिव होना जरूरत नहीं है, क्योंकि तुमने यू के लिए अब तक कुछ किया नहीं है। टैंग बोलती है, लगता है तुम उसके मैन हो, तुम दोनों का क्या रिश्ता है? हुई बोलता, मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ, यू मेरी बेस्ट फ्रेंड है। हुई के जाते ही मोम आंटी से पूछती है, क्या तुम्हें पता है हुई का और यू का क्या रिलेशन है? आंटी झूठ बोल देती है, हुई यू का एक्स बॉयफ्रेंड है। मोम बोलती है, चैन तुम इस यू को डिवोर्स दे दो। टैंग चैन पर नजर डाल रही थी। चैन बोलता है, मुझे पता है तुम क्या करने का ट्राई कर रही हो, पर अगर मैं डिवोर्स भी दे दूंगा तब भी मैं तुमसे शादी नहीं करने वाला, तो निकलो यहाँ से। यू को होश आता है, वो पूछती है मेरा बेबी कैसा है? चैन बोलता है वो नहीं रहा। यू तो रोने लग जाती है। यू से मिलने उसकी दोस्त जू आती है, तुम्हारा हस्बैंड कहीं नजर नहीं आ रहा। यू बोलती है वो बिजी होगा। जू बोलती है इस टाइम पर उसे तुम्हारे साथ रहना चाहिए था, पर वो यहाँ नहीं है। यू बोलती है ठीक है, हमारी शादी बेबी की वजह से हुई थी, जब वो ही नहीं रहा तो हमारे बीच में कोई रिलेशन नहीं है। जू यू को लेकर जा रही थी, तभी उसे टैंग मिलती है। वो उसे बोलती है अब तो तुमसे छुटकारा जल्दी मिल जाएगा, चैन मुझसे ही प्यार करता है और किसी से नहीं, बेबी की वजह से वो तुम्हारे साथ था पर वो तो अब नहीं रहा। जू टैंग को चाटा लगा देती है, तुम जैसी लड़की को क्या बोलते हैं, बोलकर बताऊं क्या, जो दूसरे के हस्बैंड को चुराती है। तभी चैन आ जाता है। टैंग तो इनोसेंट बनने लग जाती है। चैन बोलता है तुम यहाँ क्या कर रही हो, जाओ यहाँ से। वो यू को भी ले जा रहा था। जू बोलती है जब तक डिवोर्स नहीं हो जाता अपने इमोशन पर कंट्रोल रखना और टैंग को यू से दूर रखना। चैन यू को घर छोड़कर चला जाता है। यू सोचती है हमारे बेबी की डेथ हो गई है, मेरा हस्बैंड इतना नॉर्मल कैसे है। जू यू से मिलने आती रहती थी ताकि उसका मूड अच्छा कर सके। एक दिन यू घर से बाहर आती है जहाँ उसे हुई मिल जाता है। हुई बोलता है मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही है। यू बोलती है अब मैं ठीक हूँ, ये सब चैन भी देख लेता है। यू जू के साथ बाहर घूमने गई थी। जू बोलती है इस टाइम पर तुम्हें शॉपिंग करनी चाहिए ताकि स्ट्रेस को दूर कर सको। तभी ये दोनों चैन और टैंग को देख लेते हैं जो कपल लग रहे थे। जू बोलती है क्या बात है। टैंग बोलती है देखो मेरा बर्थडे प्रेजेंट, चैन ने मुझे एक्सपेंसिव रिंग लेकर दी है। जू को गुस्सा आता है, वो बोलती है चैन तुम यू को सुनाते रहते हो पर पहले खुद को तो देख लो, तुम्हारा अफेयर चल रहा है इस टैंक के साथ। चैन बोलता है ऐसा नहीं है। जू बोलती है सब दिख रहा है क्या है और क्या नहीं। यू जू को लेकर चली जाती है। जू बोलती है तुम्हें ऐसे चुप नहीं रहना चाहिए, तुम उसकी वाइफ हो, अगर ऐसा ही चलता रहेगा तो क्या करोगी। यू घर आती है जहाँ चैन था। चैन बोलता है क्या तुम भूल गई मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ? यू बोलती है हाँ बिल्कुल, क्योंकि हम कितने दिनों से नहीं मिले, इवन आज मैंने अपने हस्बैंड को उसकी गर्लफ्रेंड के साथ देखा है, तो अब भूलना ही होगा ना। चैन बोलता है ऐसा नहीं है, तुम अपना बताओ, हुई से नहीं मिलती हो क्या?
यू बोलती है वो मेरा फ्रेंड है। चैन बोलता है अच्छा तो वो तुम्हारे साथ लवी डबी क्यों हो रहा है? यू बोलती है अच्छा तो डिवोर्स ले लेते हैं। चैन बोलता है तुम हुई के साथ शादी करना चाहती हो ना? यू बोलती है तो तुम भी तो टैंग के साथ रहना चाहते हो ना, तभी तो उसे रिंग भी दी है। मैं तुम्हारी हेल्प कर रही हूँ, मुझे डिवोर्स चाहिए, क्योंकि वैसे भी हमने प्यार की वजह से तो शादी नहीं की थी ना। चैन बोलता ठीक है कल डिवोर्स ले लेते हैं। डिवोर्स के बाद यू घर छोड़कर जा रही थी, इवन उसकी वेडिंग रिंग और क्रेडिट कार्ड भी दे देती है। चैन बोलता ये सब क्यों कर रही हो? तभी टैंग आती है, यहाँ से कुछ चुरा के तो नहीं ले जा रही हो ना? यू अपना बैग दिखाती है, देख लो, पर अभी भी तुम चैन की वाइफ नहीं हो, मुझे ये घर और चैन नहीं चाहिए, अब तुम ले सकती हो। यू रोती हुई जू के घर आती है, क्या मैं यहाँ रह सकती हूँ? जू बोलती है हम पहले भी साथ ही रहते थे ना। तभी हुई आता है क्योंकि उसे पता चल गया था डिवोर्स के बारे में। वो बोलता है मैं अब्रोड जा रहा हूँ, तुम चलना चाहो तो चल सकती हो मेरे साथ। जू बोलती है तुम्हें जाना चाहिए। चैन ड्रंक था। मोम बोलती है अब तुम उसका फायदा उठा सकती हो। टैंग बोलती है मुझे ऐसे चैन नहीं चाहिए। तभी चैन बोलता है मैंने सब सुन लिया है, आप दोनों की वजह से मेरा डिवोर्स हुआ। वो जा रहा था। टैंग बोलती है मैं तुमसे प्यार करती हूँ। चैन बोलते हैं अच्छा तो पहले मुझे छोड़कर क्यों गई थी? टैंग चैन को रोक रही थी, तभी उसकी तबीयत बिगड़ जाती है। चैन उसको रूम में लाता है और चला जाता है। चैन यू की मोम के घर आता है और पूछता है मोम यू कहाँ है? मोम बोलती है वो तो तुम्हारे साथ थी ना, क्योंकि मोम को डिवोर्स और बेबी की डेथ के बारे में कुछ भी पता नहीं था। मोम बोलती है क्या तुम दोनों की लड़ाई हुई है? चैन बोलता है मैं यू से बात करने के बाद आपको कॉल करूंगा। चैन जू के घर आता है, यू कहाँ है? जू बोलती है निकलो यहाँ से, बॉस तुम अपनी कंपनी में होंगे, यहाँ नहीं हो, क्या मैं पुलिस को बुलाऊं? चैन रिक्वेस्ट करता है प्लीज मुझे बता दो कहाँ है यू। जू बोलती है वो अब्रोड चली गई है हुई के साथ, वो तुमसे बेटर है, तुम जैसा नहीं है। चैन एयरपोर्ट जा रहा था। जू बोलती है फ्लाइट टेक ऑफ हो चुकी है। मोम यू को कॉल करती है, क्या तुम्हारा और चैन का झगड़ा हुआ है? यू बोलती है हमारा डिवोर्स हो गया है। यू अपनी मोम को सब बता देती है, इवन ये भी कि अभी वो अब्रोड है। मोम बोलती है केयरफुल रहना। कुछ दिन बीत जाते हैं। जू यू को कॉल करती है, तुम्हारी मोम हॉस्पिटल में है। यू वापस चाइना आ जाती है। जू यू से मिलके बहुत ज्यादा खुश होती है। यू अपनी मोम से मिलने आती है जिनकी हालत बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। ये बात चैन को पता चलती है। वो असिस्टेंट को बोलता है यू की मोम का बेस्ट ट्रीटमेंट होना चाहिए। मोम यू से बोलती है तुम मुझे छोड़कर चली गई, मैं तुम्हें इतना मिस कर रही थी। यू अपनी मोम को हग कर लेती है। यू को पता चलता है मोम का ऑपरेशन करवाना होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।